एक वड़ी जनकारी निकल के आ रही है देवगर एरपोर्ट से तो दोस्तों में बता दूं कि अभी महजूद हूँ देवगर एरपोर्ट में और यहां पर कुछ जमीन जो विभाद पर चल रही है और गैसे वहां पर लोगों घर बना चुके और ने ने घर भी तूट रहे है कि क्या अभी और कितना मंत रुकना पड़ेगा देवगर एरपोर्ट गाटन के लिए तो आए आज के सब्टिवने पूरा जनकारी जान लाते हैं तो चैनल को ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देजगा तो दोस्तों मैं बता दूं कि एरपोर्ट के बाहर फोर लाइन हो बन रहा है जो कि में खऱर रहा है इसके बीक यहां पर कई सारे में हैं कि ने म journée मकान है और कुछ मकाने को तोड़े गए हैं और कुछ मकाने से हैं जो अभी बीबात पर चल रहा है तो यहां पर देख सकते हैं गाइस जिसा की एक नया भवन है जो की तूटा तूट रहा है इस पर काम चल रहा है बागी उधर भी और विडिंग है उन सब को भी तोड़ा जाएगा लेकिन गाइस वह भी बात पर चल रहा है यहां पर आने के बाद से पता चला तो हम आपको कुछ बाते सुनाएगे हैं कि अभी उड़ घाटंग में लेट है बट गाइस एक बहुत अच्छी बात बताए कि सावन से पहले हो से कि यह एरपोर्ट का उड़ घाटंग शुरू अब कुछ घर हैं जो अटने का नाम नहीं लिए हैं जाते करन अभी विभाग चलते हैं कि अ नियुक्त कि अ अ पॉल तो दोस्तों चलिए आईए यहां पर कुछ सीकोटी गाड़ है उनके माधिम से लोग जानते हैं यह चलो होगा इस से रिलेटेड है ना वी यूटूब के वीडियों बनाते हैं तो मतलब की बहुत ज्यादा लोग देखता है तो इसलिए लेकिन अभी तो काम चली रहा है अपरेल के बाद तो आई हो की गाईज आपको आज का अपडेट से जानने को मिले होगा तो लाइक कीजिए कोमेंट करके बताएं कि मेरा ब्लोग आप लोग केसा लगता है और चानल को सब्सक्राब कर लिए तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं कल एक नए वीडियो के सार्थ तब तक के लिए पना ख्याल रखिएगा टेक क बाइ बाइ